Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में ध्वनि यानी sound के बारे में जानेंगे कि ये कैसे उत्पन्न होती है और ये कितने प्रकार के हैं। सो let us start. जब वस्तुओं में कंपन होता है तो ध्वनि की उत्पत्ति होती है। ध्वनि एक प्रकार की अनुदैर्ध्य तरंग यानी longitudinal wave होती है। अब तरंग के बारे में जानते हैं कि तरंग यानी wave क्या होती है। ये एक प्रकार की लहर होती है। इन्हें दो प्रकार में बांटा गया है, यांत्रिक तरंगे और अयांत्रिक तरंगे। अब जानते हैं यांत्रिक तरंगों के बारे में। इन्हें इंग्लिश में Mechanical wave कहते हैं। इन तरंगों को संचरण यानी चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ये ठोस, द्रव और गैस तीनों में चलते हैं। यांत्रिक तरंगे जैसे पराश्रव्य तरंग, जिन्हें अल्ट्रासोनिक wave, सुपरसोनिक wave, जल की सतह पर उठने वाली तरंगे, ये सब यांत्रिक तरंगे हैं। यांत्रिक तरंगे भी दो प्रकार की होती हैं, पहला अनुप्रस्थ तरंगे और दूसरा अनुदैर्ध्य तरंगे। अनुप्रस्थ तरंगे परपेंडिकुलर यानी लंबवत होती हैं और ये केवल ठोस और द्रव में चलती हैं, और अनुदैर्ध्य तरंगे माध्यम के कणों के कंपन की दिशा के समानांतर होती हैं। ये तरंग ठोस, द्रव और गैस तीनों में चलती हैं। इन्हें ही sound कहते हैं। अब जानते हैं अयांत्रिक तरंगों के बारे में। इन तरंगों को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, ये निर्वात में भी चल सकते हैं, लेकिन अनुप्रस्थ तरंगे निर्वात में नहीं चल सकते। अयांत्रिक तरंगों के एग्जाम्पल हैं जैसे प्रकाश, उष्मा, रेडियो और एक्सरे wave. अब जानते हैं sound किन किन माध्यमों में चल सकता है। sound सॉलिड, लिक्विड और गैस इन तीनों में चल सकता है क्योंकि इनको माध्यम की आवश्यकता होती है, लेकिन ये निर्वात में नहीं चलते। आवृत्ति यानी Frequency, किसी माध्यम में कण प्रति सेकंड कितनी बार कंपन कर रहा है उसे आवृत्ति कहते हैं। आवृत्ति के आधार पर तरंगों को तीन भागों में बांटा गया है। पहला Infrasonic wave, जिसे अवश्रव्य तरंगे कहते हैं। ये 20 हर्ट्ज के नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगे होती हैं। इन्हें मनुष्य के कान नहीं सुन सकते। दूसरा है Audible wave, जिन्हें श्रव्य तरंगे कहते हैं। इन तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से ऊपर 20,000 हर्ट्ज के बीच होती हैं और इन्हें मनुष्य आसानी से सुन सकता है। और तीसरा है अल्ट्रासोनिक wave, जिन्हें पराश्रव्य तरंगे कहते हैं। ये 20,000 हर्ट्ज से ऊपर की तरंगे होती हैं। इन्हें मनुष्य के कान नहीं सुन सकते। इन्हें कुत्ते, बिल्ली आसानी से सुन सकते हैं।
अब जानते हैं ध्वनि की चाल किस माध्यम में सबसे ज़्यादा तेज होती है। ध्वनि की चाल पदार्थ के घनत्व पर निर्भर करती है। जो पदार्थ जितना ठोस होगा, यानी जिसका घनत्व जितना अधिक होगा, ध्वनि की चाल उसमें ही सबसे ज़्यादा होगी। इसलिए ध्वनि की चाल सबसे ज़्यादा ठोस, फिर उसके बाद तरल और फिर उसके बाद गैस में होगी। अब जानते हैं, यदि हम किसी तरंग को एक माध्यम से दूसरे माध्यम में भेजते हैं तो उसमें क्या-क्या अंतर आएंगे। यदि हम माने पहला माध्यम ठोस और दूसरा माध्यम पानी है तो तरंग की आवृत्ति में कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन तरंग दैर्ध्य बदल जाती है, क्योंकि तरंग की चाल किसी माध्यम में तेज होती है और किसी माध्यम में कम होती है। जैसा कि स्वाभाविक है कि आवाज़ ठोस में ज़्यादा तेज चलती है और पानी में कम, इसलिए तरंग दैर्ध्य में बदलाव आएगा। ध्वनि की चाल पर ताप और दाब का क्या प्रभाव पड़ेगा? पहले हम दाब का प्रभाव देखते हैं। सामान्य ताप पर गैसों में ध्वनि की चाल पर दाब को बढ़ाएंगे तो ध्वनि की चाल पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब ताप का प्रभाव देखते हैं। माध्यम का ताप यदि बढ़ाया जाए तो ध्वनि की चाल भी बढ़ जाएगी और ताप कम किया जाए तो ध्वनि की चाल कम हो जाएगी। ध्वनि की तीव्रता यानी ध्वनि कितनी तीव्र यानी फास्ट है, उसे ध्वनि की तीव्रता कहते हैं। इसका मात्रक डेसिबल होता है। प्रबलता, ध्वनि की प्रबलता उसका वह गुण है जिसके कारण ध्वनि कान को तेज या धीमी सुनाई पड़ती है। ये आवृत्ति पर निर्भर करती है। आवृत्ति जितनी अधिक होगी आवाज़ उतना ही तेज सुनाई देगा और यदि आवृत्ति कम होगी तो आवाज़ उतना ही कम सुनाई देगा। डॉप्लर प्रभाव, जब किसी ध्वनि स्रोत और श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है तो श्रोता को जो ध्वनि सुनाई पड़ती है उसकी आवृत्ति मूल आवृत्ति से कम या अधिक होती है। इसी को डॉप्लर प्रभाव कहते हैं। यानी जब कोई सोर्स है और कोई सुनने वाला, तो उनके बीच आपेक्षिक गति मतलब उनके बीच की दूरी जो है वो बदलती रहती है, तो उनकी आवृत्ति में भी बदलाव होगा, जिससे आवाज़ कम या अधिक सुनाई देगी। यही डॉप्लर प्रभाव है। अब जानते हैं सोनार के बारे में। ये एक तकनीक है जिसमें नौचालन जल के अंदर या पानी के ऊपर वस्तुओं का पता करने के लिए ध्वनि संचरण का उपयोग करते हैं। तो ये थी sound से जुड़ी कुछ इम्पोर्टेंट जानकारियाँ। Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.